मुगदा और उसकी सास के बीच पूरा समय सास के किसी ना किसी काम को लेकर मत भेत चलते ही रहते हैं बहू ओ बहू जरा चाए बना दे मुगदा चाए लेकर आती है ये लीजिए और कुछ चाई ये अरे नहीं बस चाए पीने का मन था जाओ तुम दूसरा काम करो चाई पीने के थोड़ी दिर बाद सास दुबारा मुगदा को आवाज लगाती है अरे बहुरे आओ बहु जरा हलवा तो बना दे मीठा खाने को मन हो रहा है इसे तरह मुगदा के सास पूरा समय कोई ना कोई काम बता कर उसे रसोई से बाहर तक निकलने नहीं देती कभी चाई, कभी हलवा, कभी पानी तो कभी दूद हर समय खाने को चाहिए और उसके लिए अपने हाथ पर बलकुल नहीं लाने परिशान किया हुआ इनोंने सास के जवरदस्ती परिशान करने की आदतों से दुखी मुगदा एक शाम सचीन के साथ अपने कमरे में बैठी हुई बात कर रही होती है सुनो जी, ममी जी की ये जान बुझकर मुझे परिशान करने की फर्माईशों से मैं बहुत फ्रस्ट्रेट हो चुकी हूँ पूरे दीन में एक सेकंड का आराम नहीं मिलता रसुई से बाहर कदम रखती नहीं कि बहुर ये बना दे, बहुरी वो बना दे और इनकी फर्माईशे चलती ही रहती है अरे मुगदा, मा खाने की शौकीन है पर उम्र हो चली है खुद खाना नहीं बना सकती, इसलिए तुम से बोलती है अरे तुशाक भी उम्र देख कर रखने चाहिए न समझ में नहीं आता हर समय फेवी कॉल का जोड लगाए सोफे से चिपके बैठी रहती है इतना सब डाइजिस्ट कैसे हो जाता है उन्हे अरे तुम मेरी मा से इतने नफरत कैसे कर सकती हो मैं उसे नफरत नहीं करती जी, बस परेशान हूँ जहां मुगदा अपने पते से ये सब बोल रही होती है वहीं उसकी सास भी कमरे के बाहर दर्वाजे से कान लगाए सारी बाते सुन रही होती है और अगली दोपे रसोय में मुगदा के पास जाती है बहू, आजना मेरा कुछ मसालेदार खाने का मन है तुछाए बना दू, मुझे बहुत पसंद है सास की बात सुनकर मुगदा हैरान रह जाती है मतलब, अब पूरा समय मुझे पर हुकम चलाने की साथ बंद कमरे में हुई पती पतनी की बीच की बाते भी सुनती है अरबाद जब मेरी थी तो सुनने में क्या दिकत है ये कहकर सास वहाँ से चली जाती है अरे, अब तो हद पार हो गई इस तरह से तो ये मेरा जीना मुश्किल कर देंगी मुगदा सास की हरकतों से परिशान उसका हल सोचने लगती है और इसी तरह कुछ दिन बीच जाते हैं जिसमें सास का जनम दिन आता है मुगदा बहुत खुशी के साथ अपनी सास को एंडरॉइड मुबाईल गिफ्ट करती है ममी आपको सबसे बात करने के लिए बहुत दिक्कत होती है न कभी सचीन तो कभी मुझे बोलना पड़ता है पर इस मुबाईल से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी एक जगर बैठे बैठे बहुत कुछ कर सकती हैं अब आप मुबाईल देख सासुमा खुश हो जाती है पर उसे इस्तमाल करना तो आता नहीं इसलिए साइड में रख देती है जिसे देख मुगदा घर का सारा काम छोड़ मुबाईल सेट कर सास को इस्तमाल करना सिखाने लगती है जिसके बाद अब सास पूरा समय मुबाईल में ही लगी रहती है है जब से ममी को मुबाईल मिला है मेरी लाइफ में कितनी शांती आई है अच्छा है इसी तरह बीजी रहे तो मैं भी सुकुन की जिन्दगी जी पाऊंगी अब मुगदा जब मन करे काम करना जैसा चाहे वैसा खाना बना कर खाना पूरा समय रिलाक्स और खुश रहने लगती है क्या बात है आजकल तुम बहुत चैक रही हो हरे मम्मी जी से चिटकारा जो मिला है अब ना फर्माईशे ना छिप छिप कर बाते सिन्ना अच्छा तो मुबाईल गिफ्ट करने की ये स्कीम थी इसी तरह दिन बीटते हैं और अब मुबाईल पर लगी सास फर्माईशों की जगर सवालों के लिए बहु को आवाजे लगाना शुरू कर दीती है अरे बहु सुन तो देख जरा किसे का फोन क्यों नहीं मिल रहा रिचाज खत्म हो गया है पर अपी चार दिन पहले ही तो मैंने किया था इतनी जलती कैसे खत्म हो गया अरे मैंने कल तेरी कनाड़ा वाली मौसी सास से तिन घंटे बात की थी न क्या इतना महंगा तो मौबाइल भी नहीं आया जितना महंगा इसका रिचाज पढ़ रहा है इसकी बात तो जैसे मुगदा के दिन की 24 गंटे में से 20 गंटे सास की पास उनकी मौबाइल रिलेटिट प्रॉब्लम सॉल करने की ड्यूटी ही बन जाती है आरे मुगदा ये मुबाइल में अचानक तेरी मौसी सास की शकल क्यों दिखने लगी और ये तो हिल भी रही है मम्मी ये गूगल डूओ का वीडियो कॉल है इसमें आप बात करने के साथ एक दूसरे की शकल भी देख सकती हो अच्छा सचीन भी वहां जाता है और सास अपनी वीडियो कॉल में बिजी हो जाती है क्यों सास बहु में क्या गपशप चल रही है इससे गपशप नहीं दिमाग का दही होना बोलते है पर तुम तो मम्मी को मुबाइल देकर बहुत खुश थी फिर क्या हुआ हाँ उसका सुकुन भी कुछ ही दिन मिला अब घर के टंटे खत्म होए तो मुबाइल की टिंग टिंग शुरू हो गई देखो भई कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता है आखिर तुमने मुबाइल अपने फाइदे के लिए ही तो दिया है तो फिर सवालों के जवाब भी देने पड़ेंगे क्योंकि जब तक उनके हाथ में ये फूंत्रू रहेगा तुम्हारी लाइफ में प्राइवसी और सुकुन रहेंगे कहने का मतलब है अगर इस से प्यार बढ़े तो दाग अच्छे हैं अरे मुझे पहले दिन से ही पता है मुबाइल किस मकसद से दिया गया है भूलो मत इस से पहले मैं बाते ही सुनती थी सास की ये बात सुनकर मुगदा शौक में और सचीन हस्ता रह जा